गुड मॉर्निंग, स्वागत है आप सभी साथियों का आपके अपने यूट्यूब चैनल में। आरक्षण के मामले को लेकर के माननीय शिक्षा मंत्री जी का बयान जारी हुआ है, बड़े आला अधिकारियों से बैठक हुई है, उसके बारे में भी आपको जानकारी देनी है। तो जुड़ जाएंगे चैनल से, सब्सक्राइब कर लेंगे, बेल आइकन प्रेस कर लेंगे ताकि आपको नोटिफिकेशन और जानकारी जो है वो प्रॉपर तरीके से मिलती रहे। तो शिक्षा मंत्री जी से सवाल किया गया कि आरक्षण मामले पे अगला कदम क्या होगा, विभाग क्या कर रहा है। उसके बाद अड़सठ सौ जो लिस्ट थी उसको रद्द की गई है कोर्ट द्वारा, अब आगे क्या हो सकता है। तो इन सभी सवालों पे माननीय शिक्षा मंत्री जी ने ये कहा कि माननीय हाई कोर्ट से जो भी आदेश आया है उस आदेश के क्रम में जो है तैयारियां शुरू हैं, उसी आदेश के हिसाब से जो है आगे की कार्रवाइयाँ की जाएंगी। अब बता दें मीटिंग के विषय में, तो आपको बता दें जितने भी एस के बड़े आला अधिकारी हैं उनकी मीटिंग जो है अड़सठ सौ चयनित साथियों के साथ हुई है। अड़सठ सौ चयनित साथियों ने बताया है कि सर जी सुप्रीम कोर्ट और डबल बेंच के ऐसे आदेश हैं जो ये कह रहे हैं कि सिंगल बेंच का आदेश बिल्कुल सीधा सीधा गलत है। तो आला अधिकारियों ने कहा कि ठीक है, आप सभी जो है उन पॉइंट्स को नोट करिए, अपने वकीलों से समझिए कि किन पॉइंट्स को ले जा ले करके जो है माननीय डबल बेंच में जाया जाए, मामले को चैलेंज करें ताकि चीज़ें सही हों। तो इस परिप्रेक्ष्य में जो है आदेशित कर दिया गया है कि जा कर के आप लोग इस पे अपनी तैयारी बनाएं और इसके बाद बताएं क्या कुछ पॉइंट्स बनते हैं, फिर उसे लेकर के आला अधिकारी अपने विधि विशेषज्ञ यानी कि जो सरकारी अधिवक्ता हैं और जो पैनल है उनसे समझेंगे और इनके से इनसे समझने के बाद शासन से भी बातचीत करने के बाद फिर अगला कदम जो है इनका ये डबल बेंच का होगा। फ़िलहाल उसमें अभी इनको थोड़ा सा वक्त लगेगा, उन्होंने कहा है कि तीन महीने का वक्त है और उसमें समय है काफ़ी, तो उसको देख करके इसके बाद काम करेंगे। लेकिन एक चीज़ आपको ये समझ में थोड़ा सा नहीं आएगी कि कहीं-कहीं आपको ये भी नज़र आएगा कि वो फ़िल्टर करेंगे यानी कि रिविजिट करेंगे, फिर आपको ये भी समझ आएगा कि वो डबल बेंच भी जाएंगे। लेकिन अभी तक ऑफिशियल यानी पेपर पे किसी भी प्रकार की कोई जानकारी जो है बेसिक विभाग से नहीं प्राप्त हो चुका है। ओरली ही जो चीज़ें मिल रही हैं वही मिल रही हैं कि क्या उनका रुख डबल बेंच का है, क्या वो रिविजिट करने जा रहे हैं लिस्ट को। अभी तक सिर्फ पूछने पे यही मिला है, अड़सठ सौ के साथ ही पूछते हैं तो उनका कहना है कि हाँ ठीक है हम जाएंगे। और इसके बाद पत्रकारों के माध्यम से पूछने के बाद जानकारी ये प्राप्त होती है कि वो माननीय कोर्ट के हिसाब से चीज़ों को करेंगे यानी कि रिविजिट करेंगे। बाकी जैसी भी अपडेट होगी आपको बताई जाएगी। कल की मीटिंग संपन्न हुई, आज हो सकती है थोड़ी बहुत बातचीत गहमा गहमी S C R T eco garden पे है, लेकिन आज संडे है तो इंटरनल मीटिंग नहीं होगी। कल मंडे और ट्यूसडे दो दिन जो है वो बड़ा अहम होगा उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती आरक्षण मुद्दे को लेकर के, क्योंकि उसमें भी बैठक होनी है। तो तमाम चीज़ों के साथ जुड़े रहिएगा हमारे साथ, चैनल पे बताते रहेंगे। तब तक के लिए आप सभी साथियों का बहुत बहुत धन्यवाद।